नमस्कार, मैं हूँ मेगना चादरी हर सपने का एक मतलब होता है, हर बात का एक मकसद होता है जिसे मिट्टी की गुडियां हमारे बच्पन में रंग भर देती हैं जिसे जिम्मेदारी हमें जवान कर देती है वैसे ही ख्वाहिशें वक्त के साथ हमें काम्याब कर देती है LIC सपनों की उडान सीजन 2 का सफर आज मुंबई से अपनी उडान भर रहा है मुंबई जिसे किसी जमाने में बॉम्बे भी कहा जाता था कहते हैं जिसको अपने सपनों को हकीकत में बदलना है वो सपनों की नगरी मुंबई ज़रूर आता है आज के हमारे LIC के सफल एजेंस भी मुंबई से है सबसे पहले हम बात करेंगे एक ऐसी शक्सियत की जिन्होंने स्तिफर से लेकर शिखर तक का सफर यहीं मुंबई में तैखिया जो LIC के टॉप 10 एजेंस में से भी एक है आए चानते हैं क्या है उनकी कहानी में खास और क्या है राज रेल्वे स्टेशन और बस टैंड पर कभी पैन बेच कर जीवन यापन करने वाले राजेस सातोसकर ने सपनों को केवल देखा ही नहीं बलकि उन्हें अपनी आज की हकीकत भी बनाया राजेस सातोसकर 14 साल के थे जब उनके पिता को गंभीर बिमारी से गुजरना पड़ा पिता बिमार थे और परिवार आर्थिक तंगी के चलते पूरी तरही तूट चुका था एक औसत विध्यारती होने की कारण आपके सामने कोई विशेश करियर प्लान नहीं था लेकिन आपने मन में पैसे कमाने की लगन थी आपने सीमेंट कंपनी में करीब साड़े तीन साल नौकरी की पर आप अपने काम में संतुष नहीं हुए साल 1991 में आप LIC के साथ जुड़े और वापस कभी मुखर नहीं देखा आज आप देश की टॉप टेन LIC एजेंट्स के लिस्ट में शुमार ही राजेश्टी आपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारे खाश यो LIC सपनों के ओडाएं सीजन टू में तो आप इस सफर के बारे में हमें बताएंगे कि आपका इस सफर कैसा रहा है सफर बहुत शांदार था लेकिन बहुत कष्टदायक था काफी स्ट्रगल काफी पेशन्स बढ़ गए पुरे लाइफ जीने के लिए और वो जो स्ट्रगल था उससे आज प्राउड फीद होता है और आगे की जिन्दकी जीने के लिए एक प्रिर्णा मिलती है तो जो आपकी कहानी है उसके बारे में बुछ बताना चाहेंगे कि किस तरह से एक पैन वाला एक LIC के साथ एक बड़ा एजेंट बन गया यह 29 साल के एक स्टोरी है जो शुरू हुई काफी बेसिक्स चलाने के लिए मैंने घर खर्च के लिए हमारे पास पैसे ने थे क्योंकि मेरे पिता जी के सैलरी बंद हो गए वो बीमार थे मुरे मा ने मुझे हिम्मत दी कि घर चलाना है हमको बेसिक्स के लिए मैं चौल में रहता था पैन भी बेचा बुब बेचा कोरिया सर्वीस में भी गया मैंने सिमेंट भी बेचा मैंने सब कुछ किया जहाँ पर मुझे कुछ नうん कुछ जुन्होंने हमें तयार करने में अज़े एजन्ट काम्या बनने के लिए दोनों हस्बंड वाइप दोनों ने हमारे लिए बहुत कुछ किया है LIC के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? LIC ने आपका कितना साथ दिया है अब तक? LIC साथ दे रही है दिया था और आगे देगी मुझे किसी क्लाइन को कन्विंस करने के जरुवत नहीं पड़ती के हाउ स्ट्रॉंग मैं कमपनी मेरी कमपनी क्या है? हिंदुस्तान क्या? परदेश में भी सब जानते हैं तो आपको कोई सक्सेस मंत्रा है? पेशेंटली काम करना मेहनत करना कस्टमर को गौड समझना मैं एक एजिएंट हूं मुझे इस तरह से उनको मैं सेल नहीं करता लाइफ इंशूरंस मैं मार्केटिंग नहीं करता लाइफ इंशूरंस मैं सिर्फ कंसल्टेशन देता हूं जी राजिश जी आपका जो स्टाफ है उसका आपके काम्याभी में कितना राज है? जो बैक ओफिस है बहुत स्ट्रॉंग है क्योंकि यह सब आफ बॉइस है जो वैल्यूज मैंने उनको दिये कस्टमर के प्रति सद्भाव ना रखने की जए कि बिजनस आये या नहीं आये हमें उस व्यक्ति को हर प्रॉब्लम सॉल करना है डाजिश जी आफ से जानना चाहेंगे आपकी अचीवेंट्स के बारे में अभी तक आपने लाइसी के साथ चुड़कर क्या-क्या हासिल किया है LICU of India ने वर्ल्ड में रेकागनेशन जो होती है वर्ल्ड में किसी भी इंशुरंस प्रोफेशनल को वर्ल्ड में रेकागनेशन होती है टॉप अप दे टेबल एंडिया तो आप अपने जो सफलता गश्रे है वो किस को देना चाहेंगे मैं तो यही सोचता हूँ कि अब बिगनिंग है अभी तो शुरुवात हुई है डियो और उनकी वाइफ सुष्मा के अलावा मेरी सिस्टर जिसने मेरे लिए स्ट्रगल किया मेरी मा और सबसे इंपोर्टन मेरे लाइफ में मेरी वाइफ दिपीका साथ उसकर जो लोग इस प बन जाते हो काफी एजेंट बन चुके है लेकिन यहाँ पर काम्याभी करना सक्सेस करने के लिए स्ट्रगल मेहनत पेशन्स ऑनेस्टी बहुत इंपोर्टन दो राजेशी उम्मीद करते हैं जो आपकी कहानी है उस पे हमारे जो व्यूवर्स हैं उनको काफी प्रणा मेरी हो आपका उनकी कहानी के अंदर एक एहम रोल है आप स्कूल के समय से होने जानते हैं तो ऐसे में आप उनके सफ़र पर कितना प्रकाश डाल सकते हैं राजेश और में स्कूल में सातके थी फत्त बसक जैसां निखिंगाुर् मतलब राजेश और में एक उसरे के घर में हमेशा चाते आपे रहते थी और कॉलेज में सात में थे बास मैं जबही में एलसु में यु तो सबसे पहले मेरे सामने नाम है राजेश का, ये राजेश एक ऐसा इंसान है, जिसको हमेशा लोगों के साथ मिलने चुनले की आदत है, और वो एक सफल एजेट बन सकता है, ऐसा मुझे पहले से लगा, राजेश is the first agent I have recruited. एजेंट का चुनाव करने के लिए आप उसमें क्या योगिताय देखते हैं? एजेंट के लिए सबसे पहले बाद ये देखनी चाहिए, कि ये रिस्पॉंसिबल है कि ने, तो रिस्पॉंसिबिलिटी पहली चीज है, दूसरा मैं ये मानता हूँ कि उसके पस वक्त होना चाहिए, लोगों के सेवा में पूरा टाइम अपना देना चाहिए, ये दो चीज जो है, वो एक मेंटर है, एक कोच है, गाइड है, टीम में एक रोल है, डेवलप्मेंट अफिजर का मेंटर का कोच का, ये रोल मैं आदा करता हूँ, वो हमारे स्टूडेंट से, वो सुनते है, देखते है और ग्रो हो रहे है, लाज तीस साल में राजेश को आज आज आप देख रहे है, इसका ग्रोथ और ये ग्रोथ अभी खतम ने हुआ, ये आगे चल के चालू रहेगा लेकिन ये रिलेशन्शिप दोस्ती और ये अलग-अलग है। के लिए है हमारा काम है के लिए पैसा मोबिलाइज करके लाना उसके बदले में लोगों को बीमा देना सुरक्षा देना सेविंग्स देना तो एलाइसी 1987 से 2017 एलाइसी के साथ साल पूरे हुए उसमें से आधा सफर मैं उनके साथ में हूँ काफी बदला हुए पर्टिकुलरली आईटी में एलाइसी ने जो भी चेंजिस लाए है वो डाइनमिक है बहुत ही डाइनमिक और यह चेंजिस जो लाए है उसमें एजेंट और डेवलोपने अबर को बहुत अच्छा सपोर्ट मेला और उसकी वज़े से हम अच्छी तरह से काम कर सके जो हमारी यंग जरूरी ज पॉलिसी सबके पास होनी है सेवेंटी परसेट लोगों का पॉलिसी अभी निकालना बाकी है अनिंशोर्ड है जितने लोग आएंगे उतने वेलकम है बिजनेस बहुत पड़ा हुआ है यहां तो जो लोग आना चाहते है वो जल्दी से जल्दी जुड जाहिए यह मेरा सदा सतीश जी आखिर में आपसे जानना चाहेंगे कोई संदेश या कोई मैसेज जो आप हमारे व्यूर्स को या फ्यूजर एजेंस को देना चाहते हैं देखिए एलाएसी एजेंसी एक ऐसा करियार एक ऐसा प्रोफेशनल है जिसमें आखो चाहिए तो लिबर्टी है पर सातोस करजी से। इनकी कहानी से आपको भी मिली होगी प्रेणा अगर आप भी चुड़ना चाहते हैं लाएसी के साथ तो आप जा सकते हैं लाएसी की نज़दी की ब्रांच में वहाँ आप मिल सकते हैं डवल्लेप्येंट आफिसर से वो आपको देंगे सला की किस तरह से झाल झाल